नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Education Ki86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ, रुख करते हैं केंद्र सरकार की तरफ। बातें यहाँ पे बुरी लग सकती हैं, इसलिए पहले ही मैं क्षमा मांगना चाहता हूँ, लेकिन ये बात बहुत खरी है। और एक ऐसा वर्ग जो कि युवा वर्ग कहलाता हमारे देश का, वो आसानी से बेवकूफ़ बन सकता है इलेक्शन के समय में, और बनता भी है। जैसा कि आप सभी को बता दें कि 10 लाख युवाओं के लिए रोजगार मेला लगने जा रहा है, केंद्र सरकार उसके लिए आगमित कर रही है। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा बिहार को भी याद दिला देना चाहता हूँ, क्योंकि बिहार में भी एक ऐसा तबका है जो कि सबसे ज़्यादा परेशान है, वो है युवा वर्ग, और वो अपने रोजगार के लिए परेशान है। बिहार में शिक्षक भर्ती की अगर बात करें तो 2 लाख नौकरियाँ का अपडेट है, लेकिन राज्य सरकार उस पर कोई कार्य नहीं कर रही है। जी हाँ, अभी भी शांत बैठी हुई है, रोज प्रोटेस्ट हो रहा है, आप लोगों को शायद पता भी नहीं है, न्यूज़ भी नहीं मिलता होगा आप लोगों को कि ये प्रोटेस्ट चल रहे हैं पटना में। जी हाँ, रोज लाठी खा रहे छात्र वहां पे, लेकिन यहाँ पर राज्य सरकार उस पर कोई भी संज्ञान नहीं ले रही है। 2 लाख नौकरियां हैं, सोच सकते हैं कितना बड़ा तबका वहां पे रोजगार में जा सकता है। लेकिन बात करें अगर हम दोस्तों वहां पे प्रशासनिक विभाग में, तो 10,000 सिपाही भर्ती, 2,500 दरोगा भर्ती। उसके अलावा बात करें दोस्तों यहाँ पे तो अभी हाल ही में भू राजस्व विभाग की तरफ से 10,000 नई नौकरियां निकाली गई हैं, लेकिन उसकी नोटिफिकेशन निकालने से लेकर उसकी ज्वाइनिंग तक का जो सफर है वो कहीं इलेक्शन का सफर ना बन जाए, है ना। और वही हाल यहाँ केंद्र में भी हो रहा है। हर हाथ को यहाँ पे काम देने की बात कर रही है हमारी केंद्र सरकार, और आत्मनिर्भर भारत बनने की बात कर रही है केंद्र सरकार, और हाथ जो युवा वर्ग है उनके हाथ में कोई रोजगार नहीं लग रहा है। तो आपको यहाँ 10 लाख युवाओं को स्वरोजगार मेला देने की अब चर्चा हो रही है, रोजगार की नहीं, स्वरोजगार। आप खुद से आए, अपना रोजगार यहाँ पे चूज करें, पसंद करें और उस पर काम करें। Date Out हो चुका है। आपको मैं एक न्यूज़ अपडेट दिखलाना चाहता हूं। ये न्यूज़ अपडेट आज के दैनिक जागरण से अपडेट किया गया है। आप सभी छात्रों को मैं सूचित करना चाहता हूं कि 11 से लेकर 19 फरवरी तक, जी हां, आपको बता दें कि प्रगति मैदान में यह आयोजित होगा युवा स्वराज स्वरोजगार मेला। अब इसमें जो पीएम है हमारे मोदी जी हैं, जी हाँ, मोदी जी जो हैं यहाँ पे मेले का उद्घाटन कर सकते हैं। और जो इस संघ के, चूंकि ये जो संघ है ये आपको RSS की बात की जा रही है, ये संघ सर, संघ जो चालक हैं यानी कि सर जो है यहाँ पे भागवत यानी मोहन भागवत करेंगे इसका समापन। अब यहाँ पे इस रोजगार मेले में कौन-कौन से लोग आएंगे, तो ये प्रमुख उद्यमी हो सकते हैं, यानी कि जो भारत सरकार के लिए, भारत के लिए काम कर रहे हैं ऐसे बिजनेसमैन, व्यापारी जो कि इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कृषि और रोजगार विशेषज्ञ को भी यहाँ पे इनविटेशन किया गया है कि आप आए और यहाँ पर रोजगार के क्रांति में शामिल हो जाए। अच्छा, ये जो वर्ड लिखा गया है ना, रोजगार क्रांति, ये क्यों लिखा गया है? क्योंकि इनकी सरकार है RSS, और अगर देखा जाए तो RSS तो सपोर्ट में रहता है, या जो भी भाजपा यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो है। मैं देखिए यहाँ पे आपको हो सकता है कि किसी दल को लेकर मैं बोल रहा हूँ तो नहीं, मैं पक्ष और विपक्ष दोनों को ही बोल रहा हूँ यहाँ पे कि यहाँ पर जब रोजगार की बात कर रहे हैं तो क्रांति किस बात की? आपकी सरकार है, आप यहाँ पे रोजगार दीजिए। और क्रांति तो वहाँ होती है ना जहाँ पे विरोध किया जाता है, तो यहाँ पे तो नौकरी ही नहीं है, रोजगार ही नहीं है, तो ये खुद में ही कंफ्यूज हैं, खुद में ही कंफ्यूज है यहाँ पे। तो ये रोजगार क्रांति को लेकर यहाँ बातें की जा रही हैं। जी हाँ, अब आपको बता देते हैं कि बेरोजगारी की समस्या पर काबू करने के लिए, काबू पाने के लिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी RSS जुट चुका है। अच्छी खबर है, अच्छा अपडेट है, हर एक दल को आना चाहिए यहाँ पर उठकर अपनी तरफ से हो सके ज्यादा से ज्यादा प्रयास करना चाहिए। तो यहाँ पे आपको 11 से लेकर 19 फरवरी तक का जो है युवा स्वराज स्वरोजगार मेला का आयोजन करेगा। 10 लाख से अधिक लोगों के साथ रोजगार क्रांति का श्री गणेश किया जाएगा। तो ये 10 लाख लोगों तक पहुंचाया जाएगा, ठीक है। अब इनमें कितने लोग जो हैं सफल होंगे या सक्षम हैं या फिर इस नौकरी को या रोजगार को पा सकेंगे, ये तो देखने योग्य बात होंगी। और दूसरी चीज, अभी हाल ही के दिनों में जून 10 जून को मोदी जी ने एक ट्वीट करके बताया था कि हम उन हर विभाग को अधिसूचना भेज चुके हैं, और ये ट्विटर के माध्यम से इन्होंने बताया था। जरा सोचने का, समझने का प्रयास कीजिएगा यहाँ पे। जी हाँ, ट्वीट के माध्यम से बोला था कि आप जितने भी विभाग हैं उन सभी विभागों से रिक्वेस्ट है कि अधिसूचना जारी करें नियुक्तियों को लेकर, कितनी रिक्तियां हैं किस विभाग में, और डेढ़ साल के अंदर, जी हाँ डेढ़ साल के अंदर जो है करीब 10 लाख नौकरी देने का इन्होंने भी वादा किया था। लेकिन ये वो 10 लाख नहीं है, ये 10 लाख रोजगार की बात की जा रही है और वहां पर 10 लाख नौकरियों की बात की गई है, जो कि हर एक विभाग को एक अपडेट दिया गया कि आप अपनी अधिसूचना जारी करें, कितनी रिक्तियां हैं, और डेढ़ साल के अंदर बहुत ही फास्ट फॉरवर्ड मोड में लेकर उसको लेकर आए और इन सभी छात्रों को, युवाओं को रोजगार और नौकरी दी जाए वहां पे। तो वो केंद्र सरकार का है, लेकिन यहाँ पर RSS यानी कि जो संघ है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो है, इसके बिहाफ में ये रोजगार क्रांति की शुरुआत की जा रही है, जो कि 11 से लेकर 19 फरवरी तक की जाएगी। ये एक युवा स्वरोजगार मेला है जिसमें कि आप छात्रों को, युवाओं को रोजगार मिल सकेगा। अब आपको बता दें कि इससे पहले जो है, आपको बता दें कि सबसे बड़ा आयोजन जो है इससे पहले उन्नीस सौ निन्यानवे में संघ के अनुषंगिक संगठन स्वदेशी जागरण मंच से किया गया, प्रगति मैदान में ही, और ये आयोजन किया गया था। उसके बाद अब ये हो रहा है। आपको बता दें कि जिसमें कि 5 लाख लोग जुटे थे उस समय, और इस बार 10 लाख लोगों का आमंत्रण दिया गया है मित्रों। तो यहाँ पे हो सकता है दोस्तों, अब इस खबर के सार पे चलते हैं। यहाँ पे आपको बता दें कि संघ जे जो भी है यहाँ पे RSS, इसका लक्ष्य है कि हर हाथ को मिले काम और आत्मनिर्भर हो भारत। आपको बता दें कि कोरोना महामारी के समय देश भर में बड़ी है बेरोजगारी, यहाँ पर की समस्या चीन सीमा विवाद से भी है, रूस के यूक्रेन युद्ध से भी बढ़ती चली जा रही है, और यहाँ पर संघ ने स्वरोजगार की चर्चा कर डाली है। आपको बता दें कि आत्मनिर्भर भारत के मोर्चे पर काम करना शुरू किया है।
उसने स्वावलंबन भारत और अभियान शुरू कर देश की अर्थव्यवस्था को 2030 तक 10 ट्रिलियन डॉलर पहुँचाने का, यह साथ ही हाथ हाथ हर हाथ काम और देश की गरीबी मुक्त करने का लक्ष्य भी रखा है। विशेष बात यह है कि स्वदेशी जागरण मंच के नेतृत्व में चल रहे इस अभियान में भाजपा, विहित और अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद और लघु उद्योग भारती, भारतीय किसान संघ और ग्राहक पंचायत और सहकार, जो कि सहकार भारती, सक्षम और भारतीय मजदूर संघ समेत अन्य RSS के कुल पंद्रह अनुषंगिक संगठन जुड़े हुए हैं। यानी कि ये जो संगठन है यहाँ पर मिलकर कार्य करेंगे और आपको रोजगार देने की बात करेंगे। तो ये एक सच में क्रांति है, ये रोजगार क्रांति है और यहाँ पर हो सकता है कि आप लोगों के लिए नए अपडेट, नई नौकरियों का अपडेट मिल सकेगा। क्योंकि ये प्राइवेट सेक्टर की नौकरियाँ हैं, चूँकि स्वरोजगार की बात हो रही है तो हो सकता है कि यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर में आपके लिए नौकरियों का अपडेट मिले। तो आप सभी छात्र प्रगति मैदान में ग्यारह से उन्नीस तारीख तक पहुँचने का कार्य करें और इसमें पार्टिसिपेट जरूर करें। आशा करते हैं कि ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, लेकिन एक ऐसा वर्ग जो कि अभी भी इंतज़ार कर रहा है नौकरी का, एक नए अपडेट का, हो सकता है कि यहाँ से आपको एक रास्ता मिले और आपको यहाँ पे रोजगार मिले। तो आप भी जाएँ, जरूर अटेंड करें ये इस रोज स्वरोजगार मेला को। एक अपडेट और है दोस्तों जो कि आपको मैं बताना चाहूँगा। पोस्टमैन के लिए 133 पदों की रिक्तियां निकली है और आवेदन का मौका आपको दिया जा रहा है। डाक विभाग ने मल्टीटास्किंग स्टाफ पोस्टमैन सहित 133 पदों के लिए रिक्तियां निकाली है। 22 नवंबर 2022 तक आप इसको आवेदन कर सकते हैं, यानी कि लास्ट डेट जो है 22 नवंबर है। यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता में अगर देखें तो 10वीं और 12वीं कक्षा पास छात्र आवेदन कर सकते हैं। साथ ही साथ कंप्यूटर की जानकारी आपको होनी चाहिए और ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप इसे चेक भी कर सकते हैं। आयु सीमा यहाँ पे 18 से 27 साल होनी चाहिए दोस्तों, ये चेक कर सकते हैं। और सौ रुपये जो है फॉर्म का फीस भरने में आपको लग रहा है। और ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे यानी कि D O P G sports recruitment dot in, ये जो है इसका ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ से जाके आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और उम्मीदवार का जो चयन होगा वो मेरिट के आधार पे होगा, यानी कि आपका एग्जाम लिया जाएगा और फिर उसके बाद आपका डॉक्यूमेंटेशन किया जाएगा। जो सैलरी होगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से स्टार्टिंग आपकी सैलरी होगी, तो प्लस अलाउंस भी आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये शैक्षणिक योग्यता के आधार पे यानी कि दसवीं बारहवीं कक्षा के आधार पे और कंप्यूटर नॉलेज के आधार पे जो है आपको यहाँ पे चयनित किया जाएगा। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय बिहार।